Hello friends, welcome to our own channel how to. तो आज हम आपको Lipstick Manufacturing Business के बारे में बता रहे हैं। तो ये एक और हम ऐसा बिजनेस लेके आए जो बहुत ही ज़्यादा डिमांडिंग है। आजकल आप कहीं भी चले जाओ, मतलब गर्ल्स, आंटी, भाभी, कोई भी ले लो और वो कहीं भी चले जाए, सबसे बेसिक और इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है लिपस्टिक। उसके बिना मतलब बाहर नहीं निकलते हैं लोग घर से। एक बहुत ही ज़्यादा डिमांडिंग चीज़ हो गई है और जो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो चुकी है। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ये जो डिमांड है उसका आप कैसे फ़ायदा उठा सकते हो, तो कैसे आप इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हो, तो कैसे आपको रिसर्च करनी है, कौन सी मशीन्स आपको चाहिए, कौन से कितने का Investment आपको करना पड़ेगा, कौन से रॉ मटेरियल्स आपको चाहिए होंगे, कैसे Customers को अट्रैक्ट करोगे, क्या प्रोसीजर है इसका, कितना Area, कितने Manpower, लाइक कितने लोग आपको चाहिए होंगे इस बिज़नेस को चलाने के लिए, कितना Profit आपको होगा, कि कौन से लाइसेंस आपको चाहिए होंगे। तो ये सारी चीज़ें इन डिटेल में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही में हिट द बेल आइकन। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे रिसर्च करनी होगी कि आपको इसको कैसे बनाना है, कैसे इतना अच्छा बनाना है कि लोग इसको ज़्यादा पसंद करें। उसके बाद शेड्स, जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है, मतलब मार्केट में शेड्स की डिमांड होती है। जैसे बीच में मतलब पहले न्यूड शेड्स जो होते थे उनकी बहुत ज़्यादा डिमांड आ गई थी, अभी डार्क शेड्स जो है उनकी डिमांड है। तो ऐसे हर टाइम जो शेड्स और किस टाइप की लोग यूज़ करते हैं वो चेंज होता रहता है, तो उस पर आपको मेन फोकस रखना है। फिर कहाँ कहाँ पे आपको सप्लाई करना है, कितनी प्राइस आपको सेट करनी है, कैसी क्वालिटी देनी है, कितनी क्वांटिटी देनी है, तो ये, ये जो सारी चीज़ें हैं ये पहले आपको डिसाइड करना है। उसके बाद आप टाइप्स की बात करते हैं तो यहाँ पर दो टाइप की लिपस्टिक होती है, एक होती है ग्लॉसी फिनिश और एक होती है मैट फिनिश। और हाल ही में अभी जो मैट है उसका बहुत ज़्यादा फैशन चल रहा है, मतलब जो मैट है उसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है एज़ कंपैरेटिव टू ग्लॉसी। अब यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं। अब जो लिपस्टिक है उसकी भी कैरेक्टरिस्टिक्स होती है कि आपको कैसे बनाना है, मतलब क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है। सबसे पहले लाइट वेट होनी चाहिए, भारी नहीं होनी चाहिए, कंफर्टेबल होनी चाहिए यूज़ करने के लिए। अगर आप कुछ भी बना रहे हो उसको कैसे बंद करना है, ओपन करना है, तो वो बहुत ईजीली होना चाहिए, बहुत हार्ड वे में नहीं होना चाहिए। फिर ड्यूरेशन, कितने टाइम तक वो जो लिपस्टिक है वो लॉन्ग लास्टिंग है, लाइक लिप्स पे कितने टाइम तक रह सकती है या कितने टाइम तक आप उसे स्टोर कर सकते हो।
उसके बाद कैसे शेड्स आपको बनाने हैं, पिगमेंट कलर क्या होना चाहिए, स्मूथ टेक्सचर होना चाहिए और लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट। तो ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स जो लिपस्टिक को और भी अच्छा बनाता है, अगर ये कैरेक्टरिस्टिक्स सूट होते हैं उस लिपस्टिक पे तो। अब यहाँ पर रॉ मटेरियल की बात करते हैं कि आपको कौन से रॉ मटेरियल चाहिए। वैक्स, और वैक्स में भी बहुत टाइप के होते हैं, जैसे beeswax, candelilla wax, orange wax, jasmine wax. उसके बाद ऑयल, उसमें mineral, vegetable olive oil, avocado oil और कैस्टर ऑयल। ये 60 टू 70 परसेंट ये होना चाहिए और 20 टू 30 परसेंट वैक्स होना चाहिए। उसके बाद बटर, तो यहाँ पर cocoa butter, lanolin, mango butter. उसके बाद फ्रेगनेंस, प्रिजर्वेटिव्स 0.2 टू 0.5 परसेंट, फिर isopropyl myristate 5 to 7 percent, pigment 3 to 7 percent और स्टेरिक एसिड। तो ये सारे रॉ मटेरियल आपको चाहिए होंगे जिससे आप अपने लिपस्टिक को इजीली बना सकते हो। अब यहाँ पर कौन सी मशीन्स और इक्विपमेंट्स आपको चाहिए होंगे? Mixing tank, heating machine, die और mould, flaming and glaze machine, triple roller mill, jacketed vessel, lipstick filling machine, refrigeration unit और अदर टूल्स एंड इक्विपमेंट। तो ये सारे मशीन्स आपको चाहिए होंगे इस बिज़नेस के अंदर। अब बात करते हैं कि आपको कौन से स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा लिपस्टिक्स को बनाने के लिए। सबसे पहले आपको जो वैक्स है उसको मेल्ट करना पड़ेगा, फिर मिक्सिंग ऑल द इंग्रेडिएंट्स, फिर उनको मोल्ड में डालना पड़ेगा, फिर जो, जो बन जाएगी वो ट्यूब को पैक करना पड़ेगा और स्टोर करना पड़ेगा। तो ये आपके स्टेप्स है जिसको आपको फॉलो करना है। अब बात करते हैं Investment. तो यहाँ पर आपको 5 से 10 लाख रुपए का Investment करना पड़ेगा। मतलब अगर आप नया बिजनेस खोल रहे हो तो 5 से 10 लाख कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं होती है। तो ये एक स्मॉल स्केल बिजनेस अगर आपको ओपन करना है तो 5 से 10 लाख रुपए आपको इस बिज़नेस के अंदर डालने पड़ेंगे। और अगर आपका बिज़नेस आप और भी बड़ा ओपन कर दो तो उस हिसाब से आपका जो कैपिटल है वो और भी इंक्रीज हो जाएगा। अब यहाँ पर आपके टारगेटेड Customers कौन होंगे? Beauty stores, shopping malls, wholesaler, online platform, Amazon, Flipkart, ऐसी बहुत सारी साइट्स हैं जहाँ पे आप सेल कर सकते हो। और आपके टारगेटेड Customers आपको पता ही है कि आपको कौन से स्टोर्स पे जाके सेल करना है या फिर आपको होलसेलर्स को देना है। अगर आप एक बिज़नेस स्टार्ट करते हो तो उससे पहले आपको कॉन्टैक्ट बनाने पड़ेंगे। अब यहाँ पर आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटजीज जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि लिपस्टिक्स ऑलरेडी मार्केट में इतने ब्रांड्स की मिलती है कि अगर कोई नया नया अगर मैन्युफैक्चरर आता है तो बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है उसके लिए सस्टेन कर पाना। तो उसलिए मार्केटिंग स्ट्रेटजीज यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Digital marketing, advertising, direct marketing, social media, इन सबको यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इनसे आप बहुत ज़्यादा जल्दी ऊपर भी आ सकते हो अगर आप अच्छे से मार्केटिंग करते हो अपने प्रोडक्ट की। तो अब यहाँ पर area 600 to 1000 square feet area आपको चाहिए होगा और 8 से 10 लोग चाहिए होंगे इस बिज़नेस को चलाने के लिए। अब यहाँ पर Licenses आपको business registration, MSME Udyog Aadhaar, BIS certification, drug and cosmetics act, उसके बाद जीएसटी, ये सारे लाइसेंस आपको चाहिए होंगे इस बिज़नेस को इजीली रन करने के लिए। अब एट लास्ट बात करते हैं प्रॉफिट्स की। 25,000 टू 50,000 आप पर मंथ अर्न कर सकते हो, मतलब 15 टू 25% आप इस बिज़नेस में कमा सकते हो। बाकी टोटली आपके प्रोडक्शन और बिजनेस मॉडल पे डिपेंड होता है कि आप कितना प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। तो यहाँ पर आप अगर अगर आप बहुत सारी वैरायटीज़ रखते हो तो यहाँ पर आपका जो प्रॉफिट है वो बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन उसके लिए आपको कैपिटल भी ज़्यादा डालना पड़ता है। तो यहाँ पर अगर आप जल्दी से जल्दी ऊपर आए तो आपको बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट मिल मिल सकता है और इसकी डिमांड ऐसी है जो कभी ख़त्म नहीं होने वाली, बस इसकी डिमांड जो है वो बढ़ती ही रहेगी। तो ये एक ऐसा बिज़नेस है जो बहुत ही शानदार है, Lipstick Manufacturing Business, और ऐसे और भी बिज़नेस हम आपके लिए लेकर आएंगे। तो उसके लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा बाय सब्सक्राइबिंग our channel, और साथ ही में लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you.